हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं गुजरात की फेमस fafda recipe आपसे शेयर करूंगी, जिसे मैंने इस वीडियो में तीन तरीके से बनाना बताया है। एक तरीका बहुत ही आसान है और बहुत ही फास्ट है, जिसमें आप बहुत ही आसान तरीके से बहुत ज़्यादा फाफड़ा बना के तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, देख सकते हैं कितना क्रिस्पी और खस्ता है। तो बिना टाइम वेस्ट के इस fafda recipe को देख लेते हैं। सबसे पहले हम इसका डो तैयार कर लेते हैं। डो बनाने के लिए हमने यहाँ बेसन ले लिया है और कप से एक कप नाप के लिया है। आपको जितना बनाना है उस हिसाब से आप बेसन कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और चने का बेसन बिल्कुल फाइन होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले हम बेसन को छान लेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारी गांठें दिख रही हैं। तो हमें बिल्कुल एकदम जो इसमें चंक्स वगैरह है वो रिमूव कर देना है। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो छानने के लिए फ्रेंड्स आप इसे सेक करके छान सकते हैं या स्पून की हेल्प से इस तरीके से आ, मिक्स करते हुए यानी हिलाते हुए इसे छान सकते हैं। तो मैंने यहाँ सारा बेसन छान लिया है और देख सकते हैं बिल्कुल ये पाउडर फॉर्म में अब आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक आप बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, जैसा स्वाद हो उस हिसाब से थोड़ा सा कमी डालिएगा। और आधा छोटा चम्मच यहाँ हमने अजवाइन मिक्स कर दिया है। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक पिंच फूड कलर। ये येलो फूड कलर मैंने लिया है, यानी पीला वाला कलर। अगर जो आप हल्दी पाउडर डालना चाहते हैं तो हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इसके बाद हम इसे खस्ता बनाने के लिए इसमें एक टेबल स्पून रिफाइंड तेल डाल देंगे। यानी एक कप हमने बेसन लिया था तो इसमें एक टेबल स्पून तेल डाल देंगे। आप चाहें तो खाने वाले चम्मच से एक चम्मच इसमें तेल डाल सकते हैं। और इस तरीके से इसमें बहुत हल्की बाइंडिंग हो रही है। तो अब हम इसका डो तैयार करते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ आधा कप पानी ले लिया है। ये देखिए, आधा कप पानी नहीं लगेगा क्योंकि बेसन है, जब हम इसका डो बनाते हैं तो बहुत कम पानी में ये गुथ जाता है। तो इसमें कम से कम तीन चार चम्मच पानी लगेगा, इससे ज़्यादा इसमें पानी नहीं लगेगा। तो बस इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि इसमें एक ही बार ज़्यादा पानी मत डाल दीजिएगा, क्योंकि अगर जो एक ही बार ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ये गीला हो जाएगा। और फ्रेंड्स मैं यहाँ एक चीज़ भूल गई थी, इसको खस्ता और थोड़ा सा क्रिस्प बनाने के लिए मैंने यहाँ वन फोर टीस्पून खाने का सोडा ऐड कर दिया है। आप चाहे तो पापड़ खांड का भी यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं भूल गई थी बेकिंग सोडा डालना, तो जब आप आटा छाने तभी आप उसमें वन फोर टीस्पून बेकिंग सोडा डाल सकते हैं। तो ये देखिए बातों बातों में हमारा डो भी बन गया है। फ्रेंड्स डो बनाते टाइम आप डो को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं, बहुत ज़्यादा गीला मत करिएगा। जैसे हम रोटी के लिए डो बना के तैयार करते हैं, बस वैसे ही इसका भी डो बना के तैयार करना है और इसे ढक के हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। अब हम इसे फ्राई करने के लिए तेल गरम करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो भी आप बर्तन लें फाफड़ा फ्राई करने के लिए वो चौड़े मुँह का लें। तो मैंने पैन में तेल डाल दिया है और लो फ्लेम पर रख दिया है। धीरे धीरे गर्म होगा क्योंकि तेल जो है हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है। तो इधर हमारा आटा भी सेट हो गया है। हाथों में हल्का सा तेल लगा लेंगे जिससे ये हाथ में चिपकेगा नहीं। और छोटी छोटी इस तरीके से हम लोइयाँ पहले बना के रख लेते हैं, जिससे रेसिपी बनाने में थोड़ा सा आसानी हो जाएगी। क्योंकि हम जब इक्वल लोई बना लेंगे तो सारे फाफड़े इक्वल ही बनेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम जो लोई बनाए हैं इसको ढक के साइड में रखेंगे और इसमें से एक लोई निकाल लेते हैं। मैं यहाँ आपको कई तरीके से फाफड़ा बनाना बताऊंगी इस वीडियो को, मैं कम से कम मैं दो से तीन तरीका बताऊंगी। तो यहाँ आप किसी लकड़ी के चॉपिंग बोर्ड पर आप इस तरीके से जो बेसन का डो है थोड़ा सा सिलेंडर शेप बना लीजिएगा और एक तेज़ धार वाला चाकू ले लीजिएगा। अब जो ये हमारा हथेली है इसी से इसको दाबते हुए आगे इसको खिसकाना है ताकि बिल्कुल ये पतला सा बन जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हम हाथ का जो एंड है यानी हथेली का एंड, उससे इस तरीके से दबाते हुए बिल्कुल पतला सा फाफड़ा हम बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल परफेक्ट बना है। और एक बात और बता देती हूँ कि आटे को आप बहुत अच्छे से कम से कम 10 से 12 मिनट तक अच्छे से इसको गूँथिएगा ताकि ये टूटे नहीं इस तरीके से जब हम हाथों से इसको फैलाएं, क्योंकि जब अच्छे से गूँथेंगे इसमें इलास्टिसिटी पैदा होगी और इस तरीके से ये टूटेगा नहीं। तो नाइफ़ की हेल्प से इस तरीके से हम निकाल लेंगे। और दूसरा तरीका और बताती हूँ मैं, यहाँ जो बिगनर्स हैं उनके लिए बता रही हूँ, जो नहीं बना पाएंगे फाफड़ा इस तरीके से, जैसे मैंने पहले वीडियो में बता दिया है कि हाथों से दबाते हुए, तो आप पॉलीथीन इस तरीके से ले लें और बेसन का जो लोई है उसे सिलेंडर शेप में बना के हाथों से इस तरीके से आगे थोड़ा सा रगड़िए, ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। अब इसे बेलन से बस ध्यान रखिएगा कि जो डो है वो पॉलीथीन के बीच में होना चाहिए और ऐसे आप बेलेंगे तो ये ना तो चिपकेगा, ना टूटेगा, ना फटेगा। जितना पतला आप इसको बेल के तैयार करेंगे उतना पतला ये हो जाएगा। तो यहाँ मैं पॉलीथीन हटा के और दिखाती हूँ फ्रेंड्स, इसको निकाल के ये बहुत इजीली निकल जाएगा। ये देखिए बहुत ही पतला एकदम पेपर जैसे ये बेसन का फाफड़ा इस तरीके से आप बना सकते हैं। और दूसरा तरीका यानी तीसरा तरीका और मैं आपको बताती हूँ।
कि तीसरे तरीके से आप कैसे फाफड़ा इजीली और सबसे फास्ट बना सकते हैं। ये जो तीसरा तरीका है सबसे फास्ट फाफड़ा बनाने का है और उन लोगों के लिए जो नए हैं, जैसे जिनको रोटियां भी अच्छे से बनाने नहीं आती, वो इस वाले तरीके से बहुत ज़्यादा बहुत कम टाइम में फाफड़ा बना के तैयार कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ दो लोई को एक साथ मिला के और एकदम लंबा सा ऐसे इसको बना लिया है। देख सकते हैं जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है, ऐसे ही आप इसको लंबा करके पॉलीथीन के बीच में रखिएगा और इसे बेलन से बेल के एकदम पतला सा बना लीजिएगा। देख सकते हैं बिल्कुल एकदम हमने पतला सा इसको बेल के बना लिया है, सॉरी। और अब हम पॉलीथीन का जो ऊपर वाला पार्ट है हटा देंगे, ये देखिए। और अब हम लेंगे नाइफ। तो नाइफ से फ्रेंड्स इसके बीच में हम ऐसे कट लगाएंगे, ये देखिए। यहाँ आपका दो फाफड़ा एक साथ बनके तैयार हो जाएगा। इसका साइड का जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसे आप काट के निकाल दीजिए, क्योंकि इसे मोस्टली जो हलवाई होते हैं वो कढ़ाई, बड़ी कढ़ाई में बनाते हैं। हमारे पास छोटा पैन है तो उसी हिसाब से इसका लंबाई रखेंगे और जो एक्स्ट्रा पार्ट है बेसन का उसे हम निकाल के बिल्कुल बराबर कर लेंगे इस तरीके से, ये देखिए। और जैसे हलवाई फाफड़ा बनाते हैं तरीके से ये बहुत पतला बन के तैयार होगा, बहुत फटाफट होगा। तो अब यहाँ तेल फ्रेंड्स एकदम मीडियम हॉट गरम है, मतलब उससे भी कम गरम है। अब इसमें हम एक एक फाफड़े को डालेंगे। ये देखिए बहुत ही ट्रांसपेरेंट, बहुत ही पतला ये फाफड़ा बन के तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं पैन में ये अभी बड़ा पड़ रहा है, तो इसको थोड़ा सा मैं ऐसे करके डाल रही हूँ ताकि इसमें किसी तरह से ये सेट हो जाए। ये देखिए ये भी बड़ा है, तो इसे नाइफ़ की हेल्प से हम साइड का निकाल देंगे और इसे सिकने देंगे। जब ये एक साइड से सिक जाएगा तब हम इसे टर्न कर लेंगे। और फ्रेंड्स बहुत आराम से ये फाफड़ा आपके बन के तैयार हो जाएगा। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी ये बन के तैयार होता है। और जिस तरीके से मैंने बताया फ्रेंड्स, हर घर में हर लोग इस तरीके से फाफड़ा बना के तैयार कर सकते हैं, क्योंकि मोस्टली जो ट्रेंड रहते हैं फाफड़ा बनाने में वो लोग फाफड़ा बना पाते हैं, लेकिन जो बिगनर्स हैं उनसे नहीं बनता है। तो मैंने सोचा ये तरीका आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट रहेगा। तो अब चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा फाफड़ा बिल्कुल हलवाई जैसे बन के तैयार हुआ है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सारा मतलब एक कप में और भी ज़्यादा बना था, लेकिन घर में छोटे बच्चे रहते हैं उनको बहुत जल्दी रहती है किसी चीज़ को खाने की, तो वो भी थोड़ा इधर उधर और भी ख़त्म हो चुका। जितना बचा है मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना ये हल्का फुल्का और बहुत ही क्रिस्पी खस्ता बन के तैयार हुआ है और तेल को बिल्कुल एब्जॉर्ब नहीं करता है।
और इस तरीके से आप घर में फाफड़ा बहुत आसानी से बना के खा सकते हैं। मोस्टली इसे गुजरात में बनाया जाता है, जो हलवाई लोग जलेबी के साथ भी सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, फाफड़ा की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, बनाने का तरीका कैसा लगा, ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और मिलते हैं ऐसे ही लेटेस्ट और यूनिक रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय Shri Hari, thank you for watching.